Dear student, we have to discuss about importance of the outdoor learning. हम आउटडोर लर्निंग की बात कर रहे हैं और उसके अंदर हमने बहुत सारी चीज़ें देखी और हमने देखा कि बच्चे के बिहेवियरल बिहेवियर के बारे में देखा, उसके बाद हमने देखा कि उनकी क्रिएटिविटी बढ़ती है, हमने देखा कि वो मोटिवेट होते हैं, उनका लर्निंग प्रोसेस ज़्यादा होता है। इसके अलावा भी ये किन वजह से इम्पोर्टेंट है आउटडोर लर्निंग हमारे पास, उसके अंदर पहले नंबर पे जो चीज़ आती है वो हमारे पास आती है कि उनका कॉग्निशन, कॉग्निटिव लेवल जो है वो इम्प्रूव होता है। अब आप देखें कि जब आप कोई चीज़ आपको ज़बानी बताई जाती है, आप कुछ देर बाद भूल जाते हैं, आपको लिखवाई जाती है, आप थोड़ी देर से बाद भूलते हैं, लेकिन जब वो किसी चीज़ का आप खुद एक्सपीरियंस करते हैं तो वो आपको कभी नहीं भूलता। अब बीइंग स्टूडेंट आपको भी याद होगा, वो तमाम बातें आपको अभी भी याद होंगी जिन टूर्स पे आप पे आप गए, क्लासरूम से बाहर आपको ले जाया गया, उसकी बातें और एक्सपीरियंस आज भी आपको बीस पच्चीस साल के बाद याद होगा। और जो टीचर ने आपको रोट लर्निंग करवाई थी वो शायद आपको भूल गया हो। यानी आज अगर कोई चीज़ आपसे पूछी जाए कि क्लास फाइव सिक्स सेवन के अंदर के बारे में, तो मुमकिन है वो जो आपने पढ़ा था वो भूल गए हैं, लेकिन वो जो आपने एक्सपीरियंस किया था वो आप नहीं भूलते। तो इसका मतलब है कि पहली बात तो ये है कि ये हमारे पास कॉग्निशन को इम्प्रूव करती है। दूसरे नंबर पे हम एक फ़िज़िकल एक्टिविटी है, एक हेल्दी एक्टिविटी है, जिसके अंदर ये एक डिफरेंस है कि आप क्लासरूम के अंदर बैठ के सारा दिन एक ही डेस्क पे बैठ के आप सिटिंग करने से आप लर्न कर रहे हैं। यहाँ पे फिज़िकल मूवमेंट होती है, आपकी बॉडी तमाम मूवमेंट कर रही है, उस मूवमेंट से आप रिफ़्रेश रहते हैं। रिफ़्रेश रहने के बाद आपका माइंड रिफ़्रेश होता है और आपकी लर्निंग ज़्यादा से ज़्यादा होती है। उसके बाद आपका एक सोशल इंटरेक्शन होता है। क्लासरूम के अंदर बैठे थे तो आपका इंटरेक्शन सिर्फ किससे था, या टीचर से या अपने क्लास फेलोज से। जब हम बाहर गए तो आपने सोसाइटी के साथ इंटरेक्ट किया, आपने लोगों के साथ इंटरेक्ट किया, चीज़ों के साथ इंटरेक्ट किया। और जैसे हम अभी ज़ू की बात कर रहे थे, वहाँ पे फिज़िकली एनिमल्स के साथ आपने इंटरेक्ट किया, यानी आप इन्वायरमेंट के साथ, सोसाइटी के साथ, बिल्डिंग के साथ आप फिज़िकली इंटरेक्ट करते हैं, तो उससे भी आपकी लर्निंग होती है। और तीसरी बड़ी इंपॉर्टेंट बात जो है वो हमारे पास है इमोशनल वेलबीइंग, कि देखें इमोशनली आपके अंदर एक हैप्पीनेस आती है।
आप एक खुशी का इजहार करते हैं और उस खुशी के इजहार के अंदर जो है ना आपकी लर्निंग ज़्यादा से ज़्यादा होती है, आपकी एब्जॉर्प्शन पावर बढ़ जाती है। यानी यूँ समझें कि आप खुशी में और ज़्यादा, जितना ज़्यादा आपको लर्न करवाया जा रहा है आप उतना ज़्यादा लर्न करते हैं। फिर आपके ऊपर टाइम का इन्फ्लुएंस नहीं होता, टाइम स्पेस का, जहाँ पे आप एक्सपीरियंस एक्सपीरियंस कर रहे हैं या एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं वहाँ पे आपको ये इशू नहीं है कि ये क्लास ख़त्म होने वाली है, वहाँ पे आपको ये इशू नहीं है कि आपकी स्पेस थोड़ी है, आपका ग्रुप कैसे बनेगा। तो इन तमाम वजह से हम ये समझते हैं कि हमारे करिकुलम के अंदर जो है to some extent outdoor learning का भी पार्ट होना चाहिए।